Hello दोस्तों, welcome to my YouTube channel play with stock market. आज की इस वीडियो में हम फिर से बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। आज है 24 अगस्त और आज हमें तकरीबन 5% का लोअर सर्किट देखने को मिल गया। पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से yes bank में कंटिन्यूसली हमें गिरावट देखने को मिल रही थी और आज फाइनली हमें 5% का लोअर सर्किट देखने को मिल गया। तो इस लोअर सर्किट के पीछे क्या रीज़न है, क्या न्यूज़ है, उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए। और कल की वीडियो में दोस्तों मैंने आपको बताया था कि yes bank अगर पंद्रह रुपये तीस पैसे के नीचे लुढ़कता है तो किसी भी तरह की कोई पोजीशन ना बनाए, अवॉइड कीजिए, ऐसा मैंने आपको बताया था। और दोस्तों मैंने आपको बताया था कि अगर yes bank पंद्रह रुपये साठ पैसे के ऊपर निकलता है तो आपको पोजीशन बनानी है, ऐसा भी मैंने आपको बताया हुआ था। तो आज हमें जो ओपनिंग देखने को मिली yes bank में, वो कहीं ना कहीं गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली थी। तो उन सभी बातों पे हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और हमारी चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारा telegram channel भी ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों zerodha में आप अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप zerodha में भी अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और दोस्तों अब हम पहले आज के कारोबार की डिटेल्स देख लेते हैं कि किस तरह का कारोबार देखने को मिला था और डिलीवरेबल परसेंटेज हमें किस तरह का देखने को मिल रहा है। उसके बाद हम चार्ट के ऊपर जाएंगे और एनालिसिस करेंगे कि कल के लिए क्या लेवल और टारगेट आ सकते हैं और आज ये जो गिरावट देखने को मिली उसके पीछे क्या रीजन है उसके बारे में भी हम जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए और दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिए इस वीडियो को। बहुत से लोग हैं वीडियो देख लेते हैं, लाइक नहीं करते, तो दोस्तों आपका एक लाइक हमें काफ़ी मोटिवेट करता है। तो सबसे पहले हम आज के कारोबार की डिटेल देख लेते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ एनएसई की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे जो मैं yes bank में कारोबार का डिटेल्स आज देखने को मिला था, आप देख सकते हैं तकरीबन 5% का लोअर सर्किट हमें देखने को मिला था। और प्रीवियस क्लोजिंग जो हुई थी आप देख सकते हैं पंद्रह रुपये पचपन पैसे पे प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी और ओपन हुआ था पंद्रह रुपये पच्चीस पैसे पे। गैप डाउन ओपनिंग हमें देखने को मिली थी और जो हाई बनाया था वो पंद्रह रुपये पैंतालीस पैसे का हाई बनाया था और जो लो देखने को मिला जहाँ पे हमें लोअर सर्किट देखने को मिली चौदह रुपये अस्सी पैसे पे लोअर सर्किट देखने को मिल गई थी। और ये जो हमें सपोर्ट आज टूटता हुआ देखने को मिला, जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था आज पंद्रह रुपये तीस पैसे पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था दोस्तों। इस सपोर्ट को ब्रेक कर दिया, उसके चलते आज हमें लोअर सर्किट भी देखने को मिल रही है कहीं ना कहीं। तो उसके बारे में हम डिटेल्स में चार्ट के ऊपर जानेंगे। और दोस्तों डिलीवरेबल परसेंटेज की बात करें तो आप देख सकते हैं गजब की डिलीवरी हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है, तकरीबन 54% की डिलीवरी देखने को मिल रही है। तो ये अपने आप में बहुत ही बढ़िया डिलीवरी कह सकते हैं और कोई ना कोई तो है जो दबा के डिलीवरी उठा रहा है yes bank में। तो दोस्तों अब हम चार्ट के ऊपर जाते हैं और कल के लिए क्या लेवल और टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे और आज के गिरावट के पीछे क्या रीजन है उसके बारे में भी हम जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहे। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे yes bank का चार्ट ओपन किया हुआ है और ये चार्ट मैंने 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे मैंने कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हैं जिसके माध्यम से हम जानने की कोशिश करते हैं कि कल के लिए क्या लेवल और टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं इंट्राडे के लिए।
और दोस्तों आज हमें जो गिरावट देखने को मिली उसके पीछे जो रीजंस यहाँ पे मुझे देखने को मिल रहे हैं चार्ट के ऊपर, जैसा कि आप देख सकते हैं पंद्रह रुपये तीस पैसे पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट थे। जैसा मैंने आपको बताया था, कल भी मैंने बताया था कि पंद्रह रुपये तीस पैसे के नीचे लुढ़कता है तो किसी भी तरह की कोई पोजीशन ना बनानी है। और ऊपर के लेवल पे मैंने पंद्रह रुपये साठ पैसे के ऊपर, पंद्रह रुपये साठ पैसे के ऊपर बाई करने का बोला था, लेकिन आज हमें गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली और जो सपोर्ट था काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था पंद्रह रुपये तीस पैसे। आप देख सकते हैं एक बार यहाँ पे भी सपोर्ट लिया था, एक बार यहाँ पे भी सपोर्ट लिया था और एक बार यहाँ पे भी सपोर्ट लिया था। पंद्रह रुपये तीस पैसे का जो सपोर्ट था वो अपने आप में बहुत ही बढ़िया सपोर्ट था, लेकिन उस सपोर्ट को आज ब्रेक किया सुबह सुबह में। आप देख सकते हैं पहली पंद्रह मिनट की कैंडल पे आप देखोगे वॉल्यूम के साथ भी यहाँ पे कह सकते हैं कि ब्रेक होता हुआ हमें देखने को मिला था। और उसके बाद आप देखोगे तो कंटिन्यूसली हमें नीचे तक की ओर ही लुढ़कता हुआ देखने को मिला और कहीं ना कहीं हमें लोअर सर्किट भी फाइनली देखने को मिल गया। तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था दोस्तों, जो उसको ब्रेक किया उसके चलते आज हमें लोअर सर्किट भी देखने को मिल गया। और कल की बात करें तो कल आप देख सकते हैं हमें जो सपोर्ट देखने को मिल रहा है वो कल पंद्रह चौदह रुपये पचास पैसे पे हमें एक सपोर्ट देखने को मिल रहा है और नीचे तेरह रुपये अस्सी पैसे पे। तो दोस्तों अगर आप पोजीशन बनाना चाहते हैं कल इंट्राडे के लिए तो आपको वेट करना पड़ेगा। और ये सपोर्ट जो है चौदह रुपये पचास पैसे पे, उस सपोर्ट पे अगर आता है दोस्तों तो यहाँ पे आप पोजीशन बना सकते हैं इंट्राडे के लिए। और जो आपका स्टॉप लॉस रहेगा दोस्तों वो चौदह रुपये का आप अपना स्टॉप लॉस लेके यहाँ से एक पोजीशन बना सकते हैं और आपका जो टारगेट रहेगा वो पंद्रह रुपये तक भी आप टारगेट ले सकते हैं, ठीक है। और अगर दोस्तों कल ऊपर के लेवल पे ही निकल जाता है, अगर कल गिरावट हमें देखने को ना मिले और कहीं ना कहीं ऐसा भी हो कि कल गैप गैप अप ओपनिंग भी हो जाए, हमने काफ़ी बार ऐसा देखा है कि पहले लोअर सर्किट लगता है और फिर दूसरे दिन अपर सर्किट भी लगता है, ऐसा काफ़ी बार हमने yes bank में देखा है। तो कल ऐसा भी हो सकता है कि कल yes bank gap up opening दिखा के अपर सर्किट भी लगा दे, तो कुछ कह नहीं सकते। लेकिन अगर दोस्तों पंद्रह रुपये के ऊपर निकलता है yes bank कल, तो फिर आप पोजीशन बना सकते हैं इंट्राडे के लिए। और नीचे की ओर लुढ़कता है तो वेट कीजिए, चौदह रुपये पचास पैसे तक आने दीजिए, उसके बाद आप पोजीशन बनाइए, ठीक है। ऊपर की बात करें तो जो ऊपर हमें रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है वो पंद्रह रुपये पे रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। अगर पंद्रह रुपये के ऊपर ही निकलता है तो आप पोजीशन बना सकते हो और जो आपका पहला टारगेट रहेगा वो पंद्रह रुपये तीस पैसे का आपका पहला टारगेट रहेगा। और जो पिछले दिनों हमें ये जो सपोर्ट देखने को मिल रहा था वो अभी हमें रेजिस्टेंस की तरह यहाँ पे देखने को मिल सकता है। और अगर इस रेजिस्टेंस को भी ब्रेक करेगा तो पंद्रह रुपये पचास पैसे तक के आप टारगेट लेके यहाँ पे पोजीशन बना सकते हैं yes bank में। तो दोस्तों इन लेवल्स को आप वॉच आउट कीजिए, आप अपना भी एनालिसिस कीजिए, उसके बाद ही इसमें पोजीशन बनाइए। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और हमारी चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। Thank you again for watching this video.